Hello दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बायोलॉजी के डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन टॉपिक के 25 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जो कि Bsc Nursing और पैरामेडिकल प्लस नीट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel medical career update में। तो आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए, आज का टॉपिक है डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन। हम डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन चैप्टर से 25 ऐसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन निकालेंगे और उसको देखेंगे जो कि नीट एग्जाम के लिए और Bsc Nursing और अन्य पैरामेडिकल एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो चलिए बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। तो ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर first question, the path of bile can not be. इसका ऑप्शन है hepatic cells, hepatic ducts, gall bladder, cystic duct. और दूसरा ऑप्शन है gall bladder, cystic duct, common bile duct, pancreas. बात करें तीसरे ऑप्शन की तो hepatic cells, cystic duct, hepatic duct, common bile duct. और फोर्थ ऑप्शन की बात करें तो वह more than option are wrong है। तो इसका जो सही आंसर है वह थर्ड ऑप्शन है hepatic cell, cystic duct, hepatic duct, common bile duct. और यह क्वेश्चन लिया गया है बाइल टॉपिक के, आपके डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन चैप्टर के बाइल टॉपिक से यह क्वेश्चन लिया गया है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे क्वेश्चन की। तो दूसरा क्वेश्चन है in the stomach gastric acid is secreted by the, और इसका ऑप्शन है oxyntic cells, peptic cells, acidic cells, gastrin secreting cells.
इसका आंसर है ऑक्सिंटिक सेल्स। और यह क्वेश्चन
गैस्ट्रिक सिक्रेशन टॉपिक से लिया गया है। तो चलिए बात करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन के बारे में। तो थर्ड क्वेश्चन है, ये जो स्क्रीन के सामने आपको थर्ड क्वेश्चन देख रहा है ये एक तरह से मैचिंग क्वेश्चन है। इसमें आपको करेक्ट मैच करना है digested product in human given in column 1 and their absorption site and mechanism in column 2। तो इसमें आपको मैचिंग करना है। तो इसका जो सही आंसर है वह है
इसका जो सही आंसर है वह फर्स्ट वाला है, जो है glycine and glucose and active absorption, और इसका स्मॉल इंटेस्टाइन, ये एब्जॉर्प्शन टॉपिक से लिया गया है आपका क्वेश्चन। तो चलिए बात कर लेते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन के बारे में। तो जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है वह है the wall of alimentary canal from oesophagus to rectum possess 4 layers, the sequence of these layer is. ये सीक्वेंस मैच करना है, ये ऑप्शन स्क्रीन के सामने आपको दिख रहे होंगे। तो बात करें इसके जो सही आंसर की, तो वह सही आंसर है
फोर्थ ऑप्शन, जिसका जो है सीक्वेंस सही है वह है serosa, muscularis, submucosa and mucosa.
और बात करें एक क्वेश्चन किस टॉपिक से लिया गया है, तो यह क्वेश्चन आपका हिस्टोलॉजी ऑफ गट टॉपिक से लिया गया है। तो चलिए बात कर लेते हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन के बारे में। तो जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है वह है the wall of alimentary canal from oesophagus to rectum possesses layers, 2 layers, 3 layers, 4 layer, 5 layers. और जिसका ये आंसर है वह है, इसका जो सही ऑप्शन है वह है 4 लेयर्स, यानी कि तीसरा ऑप्शन। और बात करें यह किस टॉपिक से लिया गया है, तो ये जिस टॉपिक से लिया गया है उस टॉपिक का नाम है स्वलोइंग हिस्टोलॉजी गट। बात करें अपने सिक्स क्वेश्चन की, तो वह है Wharton's duct is the duct of, और इसके जो ऑप्शन है वह है submandibular salivary gland, parotid gland, sublingual gland और लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ these. तो इसका जो सही ऑप्शन है वह है फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि सब मैंडिबुलर सलाइवरी ग्लैंड। और यह जिस टॉपिक से लिया गया है उस टॉपिक का नाम है एसेसरी डाइजेस्टिव ग्लैंड। अब चलिए बात कर लेते हैं अपने सेवेंथ क्वेश्चन के बारे में। तो जो हमारा सेवेंथ क्वेश्चन है वह है the richest sources of vitamin B12 are, और इसके जो ऑप्शन है वह है goat's liver and spirulina, chocolate and green gram, rice and hen's egg, carrot and chicken breast. तो इसका जो सही ऑप्शन है वह है
फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि गोट्स लिवर एंड स्पाइरुलिना। और यह जिस टॉपिक से लिया गया है यह क्वेश्चन, उस टॉपिक का नाम है गैस्ट्रिक सिक्रीशन। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने अगले क्वेश्चन यानी कि एट्थ क्वेश्चन के बारे में। तो वह है the portion of human stomach into which the oesophagus opens is the, और ऑप्शन की बात करें तो कार्डियाक, फंडस, कॉर्पस, पाइलोरस। तो सही ऑप्शन है यहाँ का इसका वह पहला ऑप्शन है यानी कि कार्डियाक। और यह जिस टॉपिक से लिया गया है उस टॉपिक का नाम है movement of blood in the gut.
तो चलिए बात करते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन के बारे में। तो जो हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है वह है growth rate and body weight decline considerably, mental faculties are impaired, these symptoms are associated with, और इसके ऑप्शन है मैरास्मस, क्वाशियोरकर, इंडाइजेशन, एपिलेप्सी।
और इसका जो सही ऑप्शन है वो है मैरास्मस। और यह question protein energy malnutrition topic से लिया गया है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने 10th question के बारे में यानी कि 10वें क्वेश्चन के बारे में। तो वह 10वां क्वेश्चन हमारा ये रहा आपके स्क्रीन के सामने, सिस्टिक डक्ट अराइजेस फ्रॉम, और इसके ऑप्शन है liver, kidney, pancreas, gall bladder. और बात करें इसके आंसर की तो इसका आंसर है फोर्थ ऑप्शन यानी कि गाल ब्लैडर। और यह क्वेश्चन accessory digestive gland topic से। तो चलिए बात कर लेते हैं अपने 11वें क्वेश्चन के बारे में। तो 11वां क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा है, the protection of intestinal mucosa from HCl is carried out by, और इसके ऑप्शन है alkaline secretion of pancreas, submucosal glands of duodenum, mucus from intestinal goblet cells, all of these. और जो इसका सही आंसर है वह है फोर्थ ऑप्शन, यानी कि ऑल ऑफ these. और यह क्वेश्चन पैनक्रियाटिक सिक्रेशन टॉपिक से लिया गया है। चलिए बात कर लेते हैं अपने 12th question के बारे में। तो वह है what prevents the back flow of the faecal matter into the small intestine. और इसके जो ऑप्शन है वह है ileocaecal valve, sphincter of Boyden, Meckel's diverticulum, plicae semilunares. और बात करें इसके सही आंसर की
तो वह है पहला ऑप्शन जो है इलियोफिकल वाल्व, और यह स्मॉल इंटेस्टाइन टॉपिक से लिया गया है। बात करें अपने 13th question की, तो in the stomach gastric acid is secreted by the parietal cells, peptic cells, acidic cells, gastrin secreting cells. और इसका जो सही ऑप्शन है वह है फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि पैराइटल सेल्स। और यह जिस टॉपिक से लिया गया है उस टॉपिक का नाम है गैस्ट्रिक सिक्रीशन। अब बात कर लेते हैं अपने 14th question के बारे में। तो हमारा जो 14th question है वह है which of the following statements are not wrong. यह स्क्रीन के सामने आपके कुछ स्टेटमेंट दिख रहा है और चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें आपको सही ऑप्शन सेलेक्ट करना है जो स्टेटमेंट गलत नहीं है। तो इसका जो आंसर है वह फोर्थ आंसर है और यह alimentary canal oral cavity topic से लिया गया है। बात करते हैं अपने 15वें क्वेश्चन के बारे में। तो हमारा जो 15वां क्वेश्चन है, in addition to neural control hormones also influence the gastric secretion, intestinal secretions, muscular activities of different parts of alimentary canal, all are correct. और इसका जो सही ऑप्शन है वह है चौथा ऑप्शन, यानी कि ऑल are correct. और बात कर लेते हैं अपने 16th question के बारे में। तो वह है which of the following can not be the parasites of intestine. और इसके जो ऑप्शन है वह है tape worm, pin worm, virus, thread worm. और इसका जो सही आंसर है वह थर्ड ऑप्शन है। जो हमारा थर्ड ऑप्शन है वह है
वायरस, यानी कि वायरस इसका सही आंसर है। अब बात कर लेते हैं अपने 17th question के बारे में। Secretion and cholecystokinin are digestive hormones, they are secreted in oesophagus, ileum, duodenum, pyloric stomach. तो इसके आंसर की बात करें तो यह इसका थर्ड आंसर सही है जो है ड्यूडेनम। बात कर लेते हैं अपने 18th question के बारे में, वह है find the wrong statement out with respect to oesophagus, यानी कि ओएसोफेगस से रिस्पेक्ट करते हुए ये रॉन्ग ऑप्शन कौन सा है। तो ऑप्शन की बात कर लेते हैं, thin long tube, extend posteriorly, passes through diaphragm, opens into thorax. और इसके जो सही आंसर है वह है फोर्थ ऑप्शन, जो कि हमारा फोर्थ ऑप्शन है ओपन्स इनटू थोरेक्स, यह सही आंसर है। बात करें अपने अगले क्वेश्चन के बारे में जो कि 19th question है हमारा, वह है the initial step in the digestion of milk in infants is carried out by lipase, trypsin, rennin, pepsin. और जो 19th का सही आंसर है वह है थर्ड ऑप्शन, और जिसका थर्ड ऑप्शन है वह है रेनिन। और यह जिस टॉपिक से लिया गया है यह क्वेश्चन, उस टॉपिक का नाम है गैस्ट्रिक सिक्रीशन। और बात कर लेते हैं अपने 20वें क्वेश्चन के बारे में। तो हमारा जो 20 क्वेश्चन है, यानी कि 20वां क्वेश्चन है, which of the following is not correct with respect to muscularis. इससे मस्कुलरिस से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, ये ऑप्शन आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा। और बात कर लेते हैं इसके सही आंसर की, तो इसका जो सही आंसर है वह थर्ड आंसर है। थर्ड आंसर यानी कि मसल साइज स्ट्रिएशंस। और यह जिस टॉपिक से लिया गया है यह 20वां क्वेश्चन, उस टॉपिक का नाम है, जो हमारा ये 20वां क्वेश्चन लिया गया है वह हिस्टोलॉजी ऑफ गट टॉपिक से लिया गया है। तो ये रहे हमारे आज के 20 क्वेश्चन, और बाकी के हम 5 ऐसे क्वेश्चन बताने जा रहे हैं जो आपके लिए होमवर्क है, यानी कि आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करना होगा। जी हाँ दोस्तों, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहले और सही टाइप करेगा उसका नाम अगले वीडियो में लिया जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं 5 होमवर्क वाले क्वेश्चन के बारे में। तो वह है पहला क्वेश्चन है उसमें where is protein digestion accomplished, और इसके जो ऑप्शन है स्टोमक, इलियम, रेक्टम, ड्यूडेनम। जो सही ऑप्शन है उसको आपको कमेंट में करना होगा। बाकी ये क्वेश्चन हम अगले वीडियो में कवर कर लेंगे। तो बात कर लेते हैं दूसरे होमवर्क क्वेश्चन के बारे में। तो वह है the hormone that stimulates the stomach to secrete gastric juice is, और इसके जो ऑप्शन है वह है गैस्ट्रिन, रेनिन, इंटेरोकाइनेज, इंटेरोगैस्ट्रोन। और जो थर्ड क्वेश्चन है वह है in one castle the parameters are, और ये इसके जो चार ऑप्शन है आपके स्क्रीन के सामने दिख रहे हैं। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो वह है during digestion before the action of lipase fat is emulsified by
ergosterols, phospholipids, lipoproteins, digitonin. जो आपको सही क्वेश्चन लगे वह आपको कमेंट में बता देना है। यह फोर्थ क्वेश्चन रहा होमवर्क वाला। और लास्ट क्वेश्चन बात कर लेते हैं होमवर्क वाला। Which of the following end product of digestion is absorbed by means of active, passive and facilitated diffusion. और इसका जो ऑप्शन है वह है ग्लूकोज, वाटर, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज। तो ये रहे 5 आपको होमवर्क वाले क्वेश्चन। इसको आपको कैसे आंसर देना है कमेंट बॉक्स में वो मैं बता देता हूँ। जैसे हमने 5 क्वेश्चन बताए हैं तो आपको फर्स्ट लिखना है, फिर डैश लगाना है, फिर जो ऑप्शन सही रहेगा वो लिखना है, फिर उसके बाद दूसरे लाइन में सेकंड लिखना है, फिर उसका जो सेकंड का ऑप्शन रहेगा वो लिखना है। ऐसे ही 5 क्वेश्चन लिख, पाँचों का आंसर लिख के कमेंट कर देना है आपको। तो फिर टॉप 5 लोगों का नाम हम अगली वीडियो में लाएंगे, यानी कि 5 लोगों का नाम अनाउंस करेंगे जो सबसे पहले कमेंट में आंसर देगा। और इसी के साथ अगर ये हमारी सीरीज आपको अच्छी लगती है तो बताइए, हम आपको ऐसे ही फिजिक्स और केमिस्ट्री और हर चैप्टर के बायोलॉजी से एकदम बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन छाट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लाएंगे, जिससे आप लोगों की प्रैक्टिस चलती रहेगी। अगर आप लोगों का सपोर्ट रहा तो हम लोग लाइव क्विज भी करवा देंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो कर दीजिए लाइक। ऐसी और सीरीज चाहिए तो I want part 2 लिखिए कमेंट बॉक्स में और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।